So if we now come to the J&K first, there are total 90 assembly constituencies, of which 74 are general, uh, SC are 7 and SC are 6, ST are 9 and SC constituencies are 7. ये डिलिमिटेशन के बाद रिजर्वेशंस जो प्रोवाइड किए गए उनकी कहानी है। अगर इलेक्टर्स के डाटा के बारे में बात करें तो J&K में टोटल 87.09 लाख इलेक्टर्स होंगे, जिसमें लगभग लगभग ऑलमोस्ट इक्वल 44.46 लैक्स मेल और 42.62 लैक्स फीमेल वोटर्स होंगे। बड़ी अच्छी स्टोरी ये भी है कि जिस तरीके से यूथ ने पिछली बार भाग लिया इलेक्शंस में, इस बार उसके बाद फर्स्ट टाइम वोटर्स भी होंगे अराउंड 3.71 लैक्स। और टोटल अगर वोटर्स को देखें तो 20 lakhs and above would be the youth, and we want to focus on youth as our ambassadors of as ambassadors of our elections. Roll, electoral roll बनने की प्रक्रिया चालू है और काफी समय से आयोग ये बात की तैयारी कर रहा था कि जैसे ही अ, मौसम थोड़ा ठीक हो, जैसे ही अमरनाथ जी यात्रा खत्म हो, तो आप देखेंगे कोइंसिडेंस नहीं है, 19 अगस्त को अमरनाथ जी यात्रा खत्म होगी और 20 अगस्त को फाइनल रोल भी पब्लिश हो जाएगा। So it has been a work in progress to synchronize every activity in a way that we do not make any delay in doing elections in J&K, and this is what we announced in J&K in, in Jammu when we were there in March. ये पब्लिकेशन 20 को हो जाएगा, सभी पॉलिटिकल पार्टीज को इसकी कॉपी इलेक्टोरल रोल की उपलब्ध कराई जाएगी। अगर पोलिंग स्टेशंस के बारे में देखें तो टोटल पोलिंग स्टेशंस J&K में 11,838 होंगे, जिसमें लोकेशंस होंगी जिसमें एक जगह पर दो या तीन भी बूथ हो सकते हैं। तो total locations would be 9,169, जिसमें अर्बन एरिया में अराउंड 2,300 और लोकल रूरल एरिया में अराउंड 9,500 बूथ्स होंगे। So predominantly it's a it's a rural kind of area. Average voters per PS would be around 735। और हम जैसे हर बार करते हैं, यहाँ भी वीमेन मैनेज्ड, पीडब्ल्यूडी मैनेज्ड और, और, और मॉडल पीएस बनाएंगे। वैसे तो इंस्ट्रक्शंस हमने दिए कि हर पोलिंग स्टेशन पे एक उत्साह का माहौल होना चाहिए, एक उत्सव का माहौल होना चाहिए और सभी को किसी ना किसी तरीके से नए तरीके से बनाएं, लेकिन खास तौर से जो मॉडल पोलिंग स्टेशन हैं वो करीब करीब 360 होंगे। Friends, coming to Haryana. We are announcing elections for Haryana also. Haryana में जो टोटल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वो 90 हैं, जनरल 73, एसटी 0 और एससी कॉन्स्टिट्यूएंसी 17 हैं। अगर इलेक्टर्स इन हरियाणा की बात करें तो टोटल राज्य में दो करोड़ पॉइंट वन लाख इलेक्टर्स हैं, जिसमें 1.06 करोड़ मतदाता हैं और इसमें महिलाओं की संख्या पचानवे लाख है। थर्ड जेंडर 1.50 लाख पीडब्ल्यूडी और 2.54 लैक्स हमारे 85 एज ग्रुप से ज्यादा के मतदाता हैं। और जो हरियाणा की एक रोबस्ट हेल्थ हेल्दी लाइफ स्टाइल है, उसमें हमारे 10,321 ऐसे मतदाता हैं जो शतायु हैं। उन सबको हमारा नमन और वो सब वोट देने आए, इसकी हम पूरी की पूरी कोशिश करेंगे। हरियाणा का इलेक्टोरल रोल 27 अगस्त 2024 को प्रकाशित हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी this is again true for J and K and Haryana both. Electoral roll final हो जाएँगे, ये वहाँ 20 को और यहाँ 27 को। सबको कॉपीज मिल जाएँगी, पहले से भी पब्लिश हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई मतदाता छूट गए तो उन्हें अपना नाम पंजीकृत कराने का अभी भी नॉमिनेशन से पहले समय होगा। पोलिंग स्टेशंस अगर देखें तो हरियाणा में बीस हजार छह सौ उनतीस पोलिंग स्टेशंस होंगे और जिसमें लोकेशन आधी होंगी, यानी दस हजार पाँच सौ के करीब, चार सौ पचानवे टू बी प्रिसाइज, यानी एक जगह पर दो लोग, दो बूथ या तीन बूथ होंगे क्योंकि शहरी इलाके हैं। अर्बन एरियाज में सात हजार के लगभग और रूरल एरियाज में तेरह हजार के लगभग पोलिंग स्टेशंस होंगे। यहाँ भी हम लोग youth, PWD, women managed booths बनाएँगे। और एक चेंज और हरियाणा में इस बार किया है जो पूरी कंट्री में अर्बन एरियाज में हम लोग कर रहे हैं और स्लम एरियाज में, slum and multi stories in urban areas, उसमें जो मल्टी हाउसिंग सोसाइटीज हैं, मल्टी स्टोरी हाउसिंग सोसाइटीज, उनमें भी पोलिंग स्टेशंस बना है। तो हरियाणा में इन पर्टिकुलर गुड़गांव, फरीदाबाद और सोनीपत, इनमें काफी पोलिंग स्टेशंस को मल्टी स्टोरी में शिफ्ट किया और वहाँ की जितनी स्लम्स हैं उनमें भी जहाँ रेशनलाइजेशन की जरूरत है वो किया है, ताकि दोनों क्षेत्रों में कंजेशन भी कम हो सके और वोटिंग की परसेंटेज भी बढ़ सके। तो जितने मेट्रोपॉलिटन बड़े सिटीज हैं, this is one, one way of handling the so called urban apathy in the elections. Not to uh, repeat, but uh, all polling stations will, as the commission has promised, Would have 100% facilities for drinking water, toilets for male and female both, signages, ramp, wheelchairs, sheds. और अब की बार शेड की इतनी जरूरत शायद ना पड़े, मौसम अच्छा है। जो पिछले इलेक्शंस में गर्मी की वजह से दिक्कत हुई थी, इस बार नहीं होगी। इंक्लूसिव एंड एक्सेसिबल इलेक्शंस कराने के लिए हम पूरी तरह तत्पर हैं। इन दोनों राज्यों में जैसे अब पैन इंडिया 85 प्लस लोगों को घर जाके वोटिंग का समय मिलता है, वो मिलेगा। और फिर से एक बार और दोबारा कुछ लोगों ने ये पूछा था वहां पर कि जब भी 85 प्लस की घर पे वोटिंग होती है तो पॉलिटिकल पार्टीज के एजेंट्स उनके साथ जा सकते हैं, so that they can see for themselves, there is no manipulation at all. Elections in J&K will be held in three phases. So this is a shorter period. This is a much shorter period, much shorter than even the parliamentary elections, which were five. 20th of August, just the next day of the Amarnath Yatra being complete, the 19th, would be the date of notification for the first phase. Nominations till 27th, scrutiny on the next day, 28th, and date of poll will be 18th of September, and it's a Wednesday. We are also keeping that in mind, not keeping uh, Fridays and Mondays to give a longer holiday spell. Second phase would be on 29th of August, and the statutory period of nominations and all, poll being on 25th of September. And phase three, nomination on 5th of September, and every voting finishing on 1st of October. So counting would be on 4th of October, and everything would be over, bind up on 6th of October. Uh, we can show you the map also. It's the it's the how the scheduling is being done. The yellow portion is first. The yellow portion would have the districts of uh, uh, Kishtwar, Ramban, Doda on the on this side, Jammu side, and Anantnag, Pulwama, Shopian, and uh, Kulgam on the in the in the valley.
The second phase would be Ganderbal, Srinagar, Budgam on the valley in the valley side and on the Jammu side, Poonch, Rajouri and Reasi. And then the forces move up. So North Kashmir in uh, the upper regions and also the Jammu and Udhampur, Samba and the Kathua region. This is what would be the schedule there. Uh, if we come to the schedule of Haryana, Haryana would be in the last phase, exactly coinciding with the, the third phase of J&K, nomination being on 5th of September, last date of making nomination on 12th of September, date of poll 1st October, and date of counting coinciding with J&K on 4th of October, everything to be over on 6th of October. So friends, and through you, we appeal to all the voters of uh, Haryana and J&K to participate in largest possible number in the Festival of Democracy. Thank you.